चौदह नवंबर की देर रात सहारा ग्रुप के प्रमुख सुब्रत रॉय का निधन हो गया। सुब्रत रॉय ने मुंबई की कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी में अंतिम सांस ली। उनका शव लखनऊ के सहारा शहर लाया जा रहा है। सुब्रत रॉय सहारा की अंतिम यात्रा कल दोपहर करीब 12 बजे विपुलखंड गोमती नगर से निकलेगी। बताया जा रहा है कि सुब्रत रॉय काफी समय से हाइपरटेंशन और डायबिटीज जैसी बीमारियों से लड़ रहे थे। उनकी मौत कार्डियक अरेस्ट की वजह से हुई है, जिसके बाद उन्हें कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी में भर्ती करवाया गया। सुब्रत रॉय ने सहारा समूह से उस वक्त लाखों गरीबों और ग्रामीण भारतीयों को जोड़ा जब देश में बैंकिंग की सुविधा जन जन तक नहीं पहुंच पाती थी। लेकिन सुब्रत रॉय का साम्राज्य तब हिला जब बाजार नियामक सेबी ने उनके खिलाफ कदम उठाए थे। सहारा ग्रुप की लंबे समय से सेबी के साथ लड़ाई चल रही है। वहीं कई लोगों के जीवन पर भी पूंजी अभी भी फंसी हुई है। जी हाँ, जिसमें ज्यादातर लोग ग्रामीण हैं। वहीं सुब्रत रॉय के निधन के बाद सबसे ज्यादा जो लोगों के मन में सवाल उठ रहे हैं वो है कि आखिर क्या अब लोगों के फंसे हुए पैसे वो वापस होंगे या नहीं। तो हम आपको बता दें कि अगस्त 2023 में सहारा इंडिया के चार सहकारी समितियों में फंसे करोड़ों निवेशकों के लिए रिफंड प्रोसेस शुरू हुआ। केंद्र सरकार द्वारा लॉन्च किए गए सहारा रिफंड पोर्टल के जरिए रिफंड के लिए घर बैठे अप्लाई करने की सुविधा प्रदान की गई। साथ ही 5000 करोड़ रुपए लौटाए जाने की बात कही गई। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुपालन में केंद्र सरकार ने इसी साल सहारा रिफंड पोर्टल की स्थापना की। इस पोर्टल पर जाकर निवेदक अपने रिफंड के लिए आवेदन कर सकते हैं। पोर्टल के माध्यम से सहारा ग्रुप की चार सहकारी समितियों Sahara credit cooperative society limited, Saharan universal multipurpose society limited, Humara India credit cooperative society limited और stars multipurpose cooperative society limited के निवेशकों को उनका पैसा वापस मिलेगा। गौरतलब है कि 22 मार्च 2022 से पहले सहारा में निवेश करने वाले लोग ही इस पोर्टल के जरिए रिफंड पा सकते हैं। सहारा रिफंड पोर्टल पर आवेदन करने के लिए निवेशक के पास मेंबरशिप नंबर, जमा अकाउंट नंबर, आधार से लिंक मोबाइल नंबर, डिपॉजिट सर्टिफिकेट जैसे दस्तावेज जरूरी हैं। सहारा में फंसे पैसे के लिए क्लेम करने के लिए निवेशक का आधार चालू मोबाइल नंबर से जुड़ा होना जरूरी है। साथ ही बैंक खाते से भी आधार का जुड़ाव अनिवार्य है। इसके बिना कोई भी निवेशक क्लेम दाखिल नहीं कर पाएगा। इन सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ आप सहारा पोर्टल के जरिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आपका आवेदन सबमिट होगा आपको एक एनरोलमेंट नंबर मिल जाएगा। साथ ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एसएमएस भी आएगा। अप्लाई करने के लिए कोई फीस नहीं लगेगी। किसी भी समस्या के लिए टोल फ्री नंबर भी दिए गए हैं। निवेशक के डॉक्यूमेंट्स की जांच पड़ताल के बाद 45 दिनों के अंदर उसके अकाउंट में पैसे आ जाएंगे। इस पोर्टल के जरिए करीब 2.5 करोड़ लोगों को लाभ होगा। पैसा ऐसे निवेशकों को वापस मिलेगा जिनकी इन्वेस्टमेंट की मैच्योरिटी पूरी हो चुकी है। सरकार ने रिफंड होने वाले पैसों पर दस हजार रुपए का कैप लगाया है, यानी पहले चरण में उन निवेशकों की जमा राशि वापस लौटाई जाएगी जिनका निवेश दस हजार रुपए है।